बॉल्कम तो चेप्टर पढ़ रहे थे लंका में हनुमान तक पढ़ चुके थे कि मेगनाद जो रावन का बेगटा होता है सबसे बड़ा बेटा होता है इंदुजीत होता है वैं हनुमान को बंदी बना करके दर्वार भी लेकर आता और शरुसर , रावन का सेनापती, पूछता है कि तूम कौन हो हनुमान, हनुमान अपना परिच देता है कि मैं राम का दूद्ध हूँ और तुमने सीतागा हरन किया है और इसलिए मैं यहां पर देखने के लिए आया हूँ तो इसी के आगे हम पढ़ेंगे अपनी बुक निकाल करके रखें देखिए जब ऐसा हो हनुमान बोलता है तो क्या होता है राम वह जड़ा गुस्सा हो जात है इसलिए मैंने यह उत्पात मचाया है और मैं तुमसे मिलना चाहता था इसलिए मैंने यह उत्पात मचाया तो रावन और बहुत जड़ा क्रोधित हो जाता है और वह क्या करता है हनुमान को मारने उठता है चोटे भाई विभीशन ने उसे रोक लिया अब रावन का अनुचित है नीति के विरुध है कोई दूसरा बंद दे दे रमान को पुने परणाम किया और पुझा मैं włmaker और मिल्सी आप सीता को सम्मान चहित लोटा दे एफ हनुवान को दुबारा से नवस्कार करता है और क्या कहता है कि मेरा की सीता को आप सम्मान के साथ में लोटा देंः इसी में आपका किुसल धनुर्दर राम से आप युद्ध नहीं जीज सकते हैं अब राम की वह बढ़ाई करते हैं कि तुम राम से किसी भी प्रकार से जीत नहीं सकते हो रावन ने हनुवान की पूच में आग लगा दी, आग लगा देनी की आग्यादी, अब देखो रावन ने क्या आग्यादी राक्षसों को की हनुवान की पूच में आग लगा दो, राक्षसों ने आग लगा दी, जलती हुई पूच के साथ उन्हें नगर में गुमाया, अब अनुमान ने अपने बंधन तोड़ दिया और एक बंधन पर चड़ कर उसमें आग लगा दी आप देखिए बंधन तोड़ करके वह एक बंधन पर चड़ जाते और उस पर आग लगा देते अनुमान एक से दूसरी अटारी पर कूते उन्होंने सभी भवन जला दिये और उसने पूरी लंका में आग लगा दी हाहा कार मच गया लंका जल रही थी धूदू कर राक्षस विलाप करने लगे और राक्षस क्या करने लगे रोने लगे अचानक हनुमान को सीता की चिंता हुई अब ह वाटिका की और भागे डर था कि कहीं आग उन तक ना पहुंच गई हो सीता कुसलती पेड़ के नीचे बैठी हुई आग से प्रभावित यानि कि आग उन तक नहीं पहुंच पाई हनुमान ने उसे प्रेणाम किया आशिरवाद मांगा और उत्तर दिशा की और चल पड़े राम के पास दूसरी टट पर सभी हनुमान की पतिक्षा कर रहे थे देखिए हनुमान की पतिक्षा उस और समुन्दर की दूसरी और सभी उसकी पतिक्षा कर रहे थे कि कब हनुमान आएगा और कब हमें सीता की सूचना देगा अंगत जामवंत अन्यवानर आते ही उन्हें स सीता से बेट हुई थी वे सब कुछ उन्होंने अपने अंगद जावंत वगरा सभी वानरों को सुनाया सीता से बेट का करम बताया कहा मैंने उन्हें देखा बात की यह समाचार सिर्राम तक पहुचाना चाहिए समय अधिक नहीं है वानर की कारिया बढ़ने लगे अब वानर स सब खुषी से उचलने लगे कि सीता का पता लग गया है अब सी राम तक यह खबर पोचानी हमें चाहिए प्रशंदा से वानरों का उत्पात बढ़ गया उन्होंने मार के कई वन उजाड़े अब इतने खुस हो गए थे सभी बंदर क्योंने क्या कर दे आसपास के जितने व सुगरीव और सुगरीव पोचे हनुमान ने राम को सीता दोरा दिया अबूशन दिया है अब देखिया हनुमान ने राम को बद्राइन नकि जिlor घय दिया था तो वह से राम को है राम का आंकों में आँसु करता आग понять फ्रेंट खील कैसे रहती वी जाया कोशन से पुछें प्रती हैं किसी हैं कैसी है चींत तीया आपकी पैतिक्षा कर रही है उन्होंने कहा येदि राम दो माह में यहां नहीं आये तो पापी रावन मुझे मार डालेगा राम शोप में डूब गए यानिकि दुख में डूब गए बाव बहल होकर उन्होंने हनुमान को गले लगा लिया आसु रोक नहीं पाए इतना अंदर से उनकी आत्मा दुखी हो जब उन्होंने सीता के बारे में सुना कि उनकी पत्नी किस तरह से रह रही है और दो महीनी के अंदर अंदर राम उनका क्या कर देगा बद कर देगा अगर राम वहां पर नहीं पोचे तो राम उनको मार देगा सीता को लक्षे इस पर स्वेश्च था लंका पर आक्रमन अब बस उनको क्या करना था लंका पर किसी तरह से आकमन करना था और समय क्या था कम था कितना समय था केवल दो माँ का समय था ठीक है सुगरीव ने युद की तैयारे ततकाल प्रारंब करने का नीदेश दिया बानर सेनह इसके लिए पहले से ियार थी। उत्साहित थी। बानर सेनह पहले से tightly children ऐुख थी। पता लग गया है इस बार उन्हें अलग अलग टोलियों में बाटने के आउसकता नहीं थी क्यों कि सीता का पता लग चुका था अलग दिशाओं में नहीं जाना था सबका लक्षे एक था दिसा एक थी दक्षिन सुग्रीम ने लक्षमन के साथ बैठ कर युद की योजना पर बिचार किया योगिता और योगिता की अधार पर बूमी का निधार थी हंवान कंगे रखा गया समुंद्र पर चर्चा हुई उसे कैसे पार करेंगे अब समुंद्र पर भी चर्चा हुई कि समुंद्र इतना बड़ा है अब हर्मान तो क्या है सक्तिसाली है जो उड़कर के पार कर लेता है लेकिन हम सब कैसे पार करेंगे, इसके उपर भी चर्चा की, उन्होंने बाते की, सेना का हर वानर हर्मान नहीं था, ठीक है, यह एक चुनोती थी, देर राद तक चर्चा का विशय रही, ठीक है, तो बीटा, आज हमारा यह चैप्टर कंप्लेट हो चुका है, और अभी आपक इसके रेडिंग करनी है, और इसके हाडवर जितने भी है, वह आपको अपने राफ नोट पुक में लिख करके प्रैक्टिस करनी है, और इस चैप्टर को अच्छे से रेड करना है, ठीक है, इसके कोशन आंसर आप खुद बनाओ, कोशन लिखो और उसके आंसर डूंडो, औ और मैं नेक्स वीडियो में इसके कोशन आंसर आपको कर वहाँ की, तो बेस बेटा, आज के लिए इतना ही, ओके बाई बाई